आज मैं आपके साथ एक नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसका नाम है PRO-POHA वेर PRO stands for protein और protein आएगा पनीर से तो चलिए बनाते हैं PRO-POHA तो प्रो-POHA बनाने के लिए सबसे पहले हम कड़ाई में थोड़ा सा घी लेंगे और इसके अंदर कुछ पीनट्स को रोस्ट करेंगे सो पीनट्स तो पोहा में डलते ही हैं अब इसके साथ-साथ हम इसके अंदर कुछ पनीर के क्यूब्स भी आड़ करेंगे और दोनों चीजों को एक साथ रोस्ट करेंगे सो पनीर में भी कैल्सिम के साथ-साथ प्रोटीन होता है और पीनट्स भी जोकी हल्डी ह inqu sz whoopah, लिए अच्छा सोच है अट यह सब आ आप नेम्ड इस फोहा, प्रोपोहा जब तक पीनट्स वा पनीर रोस्ट हो रहा है, इसे साथ के साथ स्टर करते रहना जरूरी है, नहीं तो पनीर कढ़ाई एक साथ चिपक सकता है और जैसे ही यह हलका सा गोल्डन ब्राउन होने लगेगा पनीर एंड पीनट्स रोस्ट हो जाएंगे, इसे हम निकाल कर एक साइड में रख देंगे सेम कढ़ाई में हम थोड़ा असा ओइल लेंगे, मैं यहाँ पर मस्टर ओइल यूज कर रहे हूँ बिकिज आए पर से लाइफ पोहा इन मस्टर ओइल इसके बाद हम इसमें पोहा गाई को और खास इंग्रीबियन डालेंगे, जो कि है करी लीज करी लीज के बाद हम इसके अंदर कटा हुआ प्याज आइड करेंगे साथ पर थोड़ी सी चॉप किई हरी मिर्च आइड करेंगे पोहा में में काली मिर्च या लाल मिर्च का यूज नहीं करती, I just add some green chillies to make it spicy इसे थोड़ी देर तक पकाएंगे और इसके बाद अब हम इसमें थोड़ा सा salt आइड करेंगे then let's add some healthy powder guys and सभी ingredients के list quantities के साथ आपको screen पे मिल जाएगी जहां से आप इसका screen shot ले सकते हो अभी आप सरफ इस recipe पे focus करिए अब बारी है इसके अनर soaked poha आड करने की so poha को मैंने running water के अंदर कुछ देख लिए wash किया था जिससे वो soft हो गया है और अब इसे कढाई में डालके सब चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे उपर से थोड़ा सा fresh lemon juice इसमें squeeze करेंगे और अब बारी है रोज क्यावाब पीनट पनीर इस पर डालने सभी चीजों को mix करेंगे and then we'll add some chopped coriander leaves इसी के साथ ये poha सर्फ होने के लिए ready है आप इसे एक serving plate और serving bowl में निकाल दीजिए Garnish it with some more coriander leaves and roasted paneer and peanuts साथ में एक lemon भी रख सकते हैं और इसी के साथ हमारा pro poha ready है Another delicious and healthy recipe for you आप इसे अपने घर पे जरूर ट्राइ कीजिए खुद भी खाई और अपनी फैमिली को भी खिलाइए आप आप झाल झाल